हाँ तो भाई कैसे हैं आप सभी? अच्छे? चलिए अब ये मत बोला करो सर रोज चलिए चलिए करते हैं। अरे यार ये तकिया कलाम बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, है ना, कोई बात नहीं, चलिए भाई। अरे फिर वही चलिए, है ना। आ, यार नहीं राजा, मेरे कई ऐसे शब्द है ना, मैं कंट्रोल करता हूँ लेकिन नहीं रहते। वो एक और कौन शब्द था, आप, आपको याद हो कौन सा था? छोड़ो, बताना मुझे ना। तो सुनिए भाई, आइए, कल जो हमने बात की थी, अपने एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात की थी और उस टॉपिक का नाम था डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट, ठीक है, यानी कि नर युग्मकोद्भिद का परिवर्धन, ठीक है। तो आज आप सभी को समझ में आ गया कि आखिर क्या है डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट, है ना। हमारे पास एक पोलन ग्रेन था, एक परागकण था, और हमने उस परागकण से ही, हमने उस परागकण से ये क्या बना दिया था, मेल गैमेटोफाइट बना दिया था, ठीक है। यदि आपको पता हो मेल गैमेटोफाइट के बारे में तो कुछ इस प्रकार आपका ये मेल गैमेटोफाइट था, ठीक है भाई। ये मेल गैमेटोफाइट था जिसमें आपके दो नर युग्मक थे, एक कायिक केंद्रक था, इसी प्रकार का था बिल्कुल, है ना, आपको क्लियर दिखाई दे रहा है। तो मेल गैमेटोफाइट जो होता है, मेल गैमेटोफाइट ये बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होती है एक प्लांट के अंदर, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है भाई, मैं आपको अभी बहुत कुछ बताऊंगा आज। आज पहले मैं आपको बता दूं, कोई बड़ा टॉपिक तो है नहीं जो आज हम पढ़ेंगे, नोट वाले पॉइंट पढ़ेंगे और मेल पार्ट जो है फ्लावर का उसको पूरे को कंप्लीट करेंगे और उसके बाद में थोड़ा सा सभी टॉपिकों को आपको रिवाइज भी कराऊंगा, ठीक है। चलिए अभी ध्यान सुनिए, लेकिन ये जो नोट वाले जो पॉइंट है ना, ये बोर्ड एग्जाम में एक क्वेश्चन सौ परसेंट मिल सकता है, है ना, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं जो मैं अभी आज जो मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। NCERT का हर पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए तो देखना, बात को जरा ध्यान सुनना, बहुत नॉलेज आज आपको यहाँ पे मिलेगी, एक्स्ट्रा नॉलेज जो आपके बहुत काम की है, ठीक है। तो जुड़े रहना केवल, है ना। सुनो वही बात, ये मेल गैमेटोफाइट है, इसके अंदर जो मेल गैमेट है और ये कायिक केंद्रक या कायिक कोशिका थी। अब एक बात मैं आपको यहां बता दूं, फॉर नॉलेज एक बात सुन लेना मेरी। अब कई बच्चे पूछते हैं सर ये उसमें नहीं है, अरे भाई यहां समझाने के लिए मुझे कुछ एक्स्ट्रा आपसे बोलना पड़ता है, समझाने के लिए, ठीक है। यदि मैं पूरी थ्योरी आपके सिलेबस में लिखा दूं ना, आपके नोट्स में, तो भाई आप एक तो कंफ्यूज हो जाएंगे, सर कितना मैटर है, कितना पढ़ें, समझ पा रहे हैं आप मेरी बात को, है ना। तो मैं नोट्स में अपने केवल जो नीट के लिए इम्पोर्टेंट होता है और बोर्ड एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट होता है वो पॉइंट मैं आपको मेंशन करके चलता हूँ, ठीक है। चलिए, फिर भी कोई आपको जैसे मैं यहाँ एक्स्ट्रा बात बताता हूँ तो आप उसको एक्स्ट्रा नोट कर सकते हैं या अपने दिमाग में ऐसे कर सकते हैं। तो एक ये आपको पोलन ट्यूब दिखाई दे रही है, हम इसको पराग नली बोल के चलते हैं। क्या बोल के चलते हैं भाई? पराग नली। तो एक मैं आपको जो बात बता रहा हूँ ना वो सुन लीजिए। ये कहते हैं कि जो पराग नली का जो आवरण होता है, पराग नली का जो आवरण होता है वो इंटाइन ही तो होता है भाई। क्या है ये? अंतःचोल ही तो है। पराग नली जो है वो क्या है? एक प्रकार का इंटाइन है, अंतःचोल है। तो ये क्या है भाई? इस पे जो आवरण होता है वो भी किसका आवरण होगा? पैक्टिन एंड सेलुलोज का। मेरी बात को जरा ध्यान सुनना, नीट में पूछ लिया गया ये क्वेश्चन। ये जो पोलन ट्यूब होती है परागनली, इसके ऊपर जो आवरण होता है तो वो आवरण पैक्टिन का ही तो बना होगा भाई, क्योंकि परागनली का निर्माण किसने किया था? अंतःचोल ने। और अंतःचोल के ऊपर कौन सा, कौन सा आवरण था? पैक्टिन या सेलुलोज था कि नहीं बताइए। तो ऐसे ये क्वेश्चन वो उसने कर लिया था नीट में। भाई क्वेश्चन बनने लायक है, कंफ्यूज मत होना, दिमाग लगाइए भाई। अंतःचोल परागनली बनाता है और वो क्वेश्चन ये पूछता है कि भाई परागनली पे आवरण किसका बना होता है। तो सिंपल सी बात है भाई, जब अंतःचोल परागनली पोलन ट्यूब बना रहा है, इंटाइन पोलन ट्यूब बना रहा है, तो श्योर उसमें पैक्टिन का आवरण होगा। अभी बात खत्म नहीं हुई यहां पर। एक क्वेश्चन तो आपको ये पता चल गया कि इस पर पैक्टिन का आवरण होता है, ठीक है, पैक्टिन का आवरण। तो ये जो बातें थी, एक अमीकी नाम का साइंटिस्ट था, हालांकि मैं बहुत कम ही साइंटिस्ट का यूज करता हूं क्योंकि ये आपके कोई काम नहीं आते, ठीक है, समझ पा रहे हैं आप मेरी बात को। तो अमीकी नाम का एक वैज्ञानिक था, वो मैथमेटिक्स था, है ना, बॉटनिस्ट नहीं था, मतलब वनस्पति विज्ञानी नहीं था, मैथमेटिक्स था। उसने इस बात को सिद्ध किया था कि ये जो इंटाइन होती है उस पर पैक्टिन का आवरण होता है, ठीक है भाई। और एक कई बार ये क्वेश्चन बन जाता है, मैं आपको बता दूं पोर्चुलेका नाम का एक प्लांट होता है, पोर्चुलेका। तो अमीकी नाम के साइंटिस्ट ने, आ, इटालियन, इटली देश का था, मैथमेटिक्स था, उसने पोर्चुलेका नाम के प्लांट में उसकी पराग नली का अध्ययन किया था, ठीक है। तब उसने कहा था कि इसकी जो पोलन ट्यूब होती है वो इंटाइन होती है और जिस पे पैक्टिन का क्या होता है, आवरण होता है, कवरिंग होती है पैक्टिन की, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई, ठीक है। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या आपके काम आ सकता है, ठीक है। चलिए अब सुनना मेरी बात को, ये तो बात समझ में आ गई आपको, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट चल रहा है केवल। अब ध्यान सुनना, अभी यहाँ पर मैं आगे जो बढ़ता हूँ, मैं कुछ अपनी सेल्स की बात कर लेता हूँ। तो आपको पता होगा कि इसमें दो प्रकार की कोशिकाएं थीं, एक कायिक कोशिका थी जिसको आप वेजिटेटिव सेल बोल के चलते हैं, और दूसरी जनन कोशिका थी जिसको आप जनरेटिव सेल बोल के चलते हैं। याद रहे जनन कोशिका के दो नाम हैं, एक जनरेटिव सेल आप इसको बोल सकते हैं और एक जर्मिनेटिव, जर्मिनेटिव, जर्मिनेटिव सेल्स भी आप इसको बोल सकते हैं। दोनों ही नाम इसके मिलते हैं, लेकिन ऑथेंटिक रूप से इसको जनरेटिव सेल्स ही कहा जाता है, जनन कोशिका को, ठीक है। अब सुनना मेरी बात को, वेजिटेटिव और जनरेटिव दो प्रकार की कोशिकाएं। हालांकि आपसे ये कभी नहीं पूछेगा बोर्ड एग्जाम में कि कायिक कोशिका बताइए, जनन कोशिका बताइए, लेकिन फिर भी आपको यहाँ से समझना है। और जो नीट के लिए इंपॉर्टेंट है वो पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। मैं इनको ऐसे ही नहीं बता रहा आपको, मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कुछ बच्चे जो ट्वेल्थ के साथ एग्जाम देंगे, कुछ फाउंडेशन तैयारी कर रहे हैं या स्पेशली नीट की कर रहे हैं, तो ये उनके लिए भी फायदेमंद है और आपके लिए बोर्ड एग्जाम के लिए भी, ठीक है। तो उन सभी पॉइंटों को मैं मेंशन करके चलता हूँ, मैं पहले कह चुका हूँ। तो जो वेजिटेटिव सेल होती है ना, वेजिटेटिव, तो इसके बारे में कुछ पॉइंट मैं यहाँ लिख देता हूँ, आपको सारी चीज़ क्लियर हो जाएगी। वेजिटेटिव होती है, थोड़ी गोल होती है, है ना। इसका जो केंद्रक होता है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसका जो केंद्रक होता है वो होता है अनियमित, इरेगुलर केंद्रक होता है किसका, वेजिटेटिव सेल का। गोल होती है और ये बड़ी कोशिका है, ये तो आपको पता ही है, है ना। इसमें क्या होती है, इसकी जो वैक्यूल्स होती हैं, रसधानी जो होती है और केंद्रिक, ये केंद्रिक डिफरेंट है केंद्रक से, याद रखना। जो न्यूक्लियस होता है केंद्रक, उस केंद्रक के अंदर, जैसे ये मान लीजिए न्यूक्लियस है, तो इसके इस जगह पर सेंटर से थोड़ा हटकर ये केंद्रक है और केंद्रक के अंदर गुणसूत्र इस प्रकार व्यवस्थित होते हैं, देखो इस प्रकार, और यहाँ पर पड़ी रहती है न्यूसेलस। इसको आप न्यूसेलस बोलते हैं इंग्लिश में, और हिंदी नाम है केंद्रक या केंद्रिका, केंद्रिका भी आप इसको कह सकते हैं। तो याद रखना केंद्रक और केंद्रिका बहुत अलग है, ठीक है। केंद्रक के अंदर प्रेजेंट होती है केंद्रिका, समझ पा रहे हैं आप मेरी बात को, केंद्रिका। अब सुनिए मेरी बात, वो ये कहता है कि इसमें रसधानी और केंद्रिका दोनों क्या हो जाती हैं, विलुप्त हो जाती हैं। किसमें भाई, कायिक कोशिका में। और जो नीट के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, नीट के लिए वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसमें आरएनए अधिक पाया जाता है। इसमें क्या अधिक पाया जाता है, आरएनए। यहां तक दिख रहा है क्या आपको, आगे तो नहीं बढ़ गया, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, कौन सा, किसमें आरएनए अधिक पाया जाता है। नीट के लेवल से क्वेश्चन है कि कौन सी कोशिका में आरएनए अधिक होता है, तो कायिक कोशिका में in comparison to generative cell RNA की मात्रा अधिक पाई जाती है। क्यों पाई जाती है, क्योंकि ये बड़ी कोशिका होती है और इसमें साइटोप्लाज्म ज्यादा होता है, कोशिका द्रव्य होता है, ठीक है। और इसमें क्या होते हैं, जो खाद्य पदार्थ होते हैं, खाद्य पदार्थ का मतलब है पोषक तत्व, मतलब वो इसमें ज्यादा होते हैं। कौन सी कोशिका में, कायिक कोशिका में। तो ये तो कायिक कोशिका के पॉइंट है। अच्छा, बात कर लेते हैं जनन कोशिका की। तो जनन कोशिका में तो कोई खास बात नहीं है, आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि जो जनन कोशिका होती है, एक तो वो छोटी कोशिका होती है, छोटी कोशिका होती है, और ये कोशिका भित्ति से अलग होने के, सॉरी, पराग परागकण की भित्ति से अलग होने के बाद, जो मैंने आपको कल बात बताई थी, मसूराकार हो जाती है, तर्कुरूपी हो जाती है या कृमि रूपी हो जाती है, ठीक है। होता क्या है मैं आपको बता दूं, या तो आप इसको ऐसे लिखिए कि ये पहले गोल होती है, गोल होने के बाद ये मसूराकार हो जाती है, फिर एट लास्ट तर्कुरूपी हो जाती है। या आप ऐसे लिख सकते हैं कि ये गोल होती है जो आगे चल के मसूराकार, तर्कुरूपी या कृमि रूपी हो सकती है। कृमि और तर्कुरूपी बिल्कुल एक जैसी, तीनों ही एक जैसी संरचनाएं होती है, कोई इनमें डिफरेंट नहीं होता, थोड़ा थोड़ा सा इनकी संरचना में डिफरेंट होता है बाकी, ठीक है। तो आप इसमें कुछ भी लिख सकते हैं। तो आपको मोस्टली यहाँ पे ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, मैं आपको बता रहा हूँ। एक बार मैं इनका कंपेरिजन आपके सामने कर रहा हूँ, ध्यान सुनना मेरी बात को।
एक जो परागकण होता है उसमें दो प्रकार की सेल होती हैं, ये हमें पता है, एक वेजिटेटिव और एक जनरेटिव। वेजिटेटिव जो सेल है वो गोल होती है, उसका केंद्रक इरेगुलर होता है, उसमें रसदानी और केंद्रिका विलुप्त हो जाती हैं और मोस्ट वन इसमें आरएनए अधिक पाया जाता है और इसमें खाद्य पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। जबकि जो जनरेटिव सेल्स होती है वो छोटी होती है, गोलाकार की होती है पहले, लेकिन बाद में वो भित्ति से अलग होने के बाद कैसी हो जाती है, मसूराकार, तर्कुरूपी या कृमिरूपी हो सकती है। ठीक है, तो इतने पॉइंट आपको वहां पढ़ने थे परागकण वाले पॉइंट में। ठीक है, तो ये बात आपको समझ में आ गई, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। यहाँ मैंने आपको क्या बताया कि जो पराग नली होती है उस पर पैक्टिन का, पैक्टिन का क्या होता है, आवरण होता है। अच्छा, मैं आपको एक बात बताना भूल गया, जो मैं बता रहा था मेरे दिमाग से निकल गया, अब आ गया। अच्छा, ये जो पैक्टिन का आवरण है ना, पैक्टिन का आवरण, इसकी एक बहुत बड़ी महत्वता है भाई। मैंने कोई बिना रीजन के तो समझाया नहीं होगा ये आपको, कोई इसका बहुत बड़ा लॉजिक होगा तब आपको बताया होगा। इसका कंसेप्ट पता क्या है? इसका कंसेप्ट हालांकि आपको क्लियर आगे होगा, लेकिन फिर भी आप यहाँ समझ लीजिए, तब हम इसको रिलेट कर देंगे। देखिए, ये जो पैक्टिन होता है ना, पैक्टिन, पैक्टिन का आवरण है भाई। अब मैं आपको एक बात बता दूं, जनरली छोटी सी बात, ताकि आपको आगे दिक्कत नहीं आएगी ज्यादा। देखिए, ये वर्तिका है, ये अंडाशय है, ये वर्तिकाग्र है। ठीक है, अब परागकण तो यहां पे आके गिरता है, किस पे, वर्तिकाग्र पर। अब वर्तिकाग्र पर जब ये गिरता है ना, अच्छा मैं आपको एक बात बता दूं कि प्लांट का जो फीमेल गैमेट होता है ना, फीमेल गैमेट वो छुपा हुआ होता है कहां पे, इस जगह पर, यहां पे है फीमेल गैमेट अंडाशय के अंदर। ठीक है, तो इसको क्या है, पहुंचना होता है। देखिए ये जो दो मेल गैमेट आपको दिखाई दे रहे हैं, मेल गैमेट ये किसके अंदर है, पराग नली के अंदर। ठीक है, तो परागकण तो इस वर्तिकाग्र पर ही स्थित रहता है। मैं इस घटना को बहुत अच्छे तरीके से फुल एक्सप्लेन करूंगा, हालांकि अभी आपको थोड़ा सा समझा रहा हूं पैक्टिन वाला बात। तो ये परागकण जो होता है अंकुरित होकर ऐसे परागनली बना लिया ना इसने, परागनली। अब देखिए यहाँ पे मेल गैमेट है और फीमेल गैमेट यहाँ पर है, और आपको पता होना चाहिए कि मेल गैमेट जो है, मेल गैमेट उनको चलकर पहुंचना होता है फीमेल गैमेट के पास। ठीक है, तो हालांकि एक बात ये भी आप याद रखना, प्लांटों के जो मेल गैमेट हैं ये अचल हैं, खुद गति नहीं करते, लेकिन ये किसकी सहायता से जाते हैं? पोलन ट्यूब की सहायता से। समझ पा रहे हैं ये पोलन ट्यूब क्यों बनी? ये नर युग्मक आपको दिख रहे हैं, यही वो नर युग्मक हैं जो आगे करके डबल फर्टिलाइजेशन करेंगे, निषेचन की क्रिया करेंगे। पूरी घटना आपको समझ में आएगी, है ना। आप थोड़ा पेशेंस रखा करें, एक एक पॉइंट मैं आपको यहाँ पे क्लियर करूंगा इस पूरे चैप्टर के, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, लेकिन सभी की सभी अभी सुनना मेरी बात को। ये जो मेल गैमेट हैं ये अचल है, चल नहीं पाते, तो प्रकृति ने क्या किया, इनके लिए एक पोलन ट्यूब बनाई कि भाई तुम इसके साथ जाओ, पोलन ट्यूब के साथ घूमो फिरो, ऐश करो, है ना। अब इनके तो मजे हैं आराम से भाई, मजे कोई ये, ये मानो क्या बोलते हैं इसको, आ, कोई नहीं जा रहने दो यार, क्या बोलूँ मैं, चलिए कोई बात नहीं। तो ये दो मेल गैमेट हैं, इनके तो मजे आराम से, ये तो इनके साथ जा रहे हैं पोलन ट्यूब के साथ, ठीक है। अब सुनना मेरी बात को, ये पोलन ट्यूब, अच्छा एक बात बताना, क्या ये बढ़तिका नहीं है? बढ़तिका है ना, ये बढ़तिका है, है कि नहीं? स्टाइल बोलते हैं इसको, बढ़तिका। अच्छा एक बात बताओ, इस पोलन ट्यूब को, इस बढ़तिका को पार करके इसके पास नहीं पहुंचना पड़ेगा क्या? आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है कोई फर्टिलाइजेशन नॉर्मल प्रक्रिया है? है नॉर्मल प्रक्रिया है क्या? अरे भैया वो बहुत टिपिकल प्रक्रिया होती है, बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है मेल गैमेट को। फीमेल गैमेट के पास पहुंचने के लिए ना कोई मामूली खेल नहीं है कि मेल गैमेट आया और पहुंच गया इसके पास, भैया बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है इसको, ठीक है। हाँ बिल्कुल, देखिए ये कितना जूझता है, आप खुद सोचिए। पहले तो ये पोलन ट्यूब के पास होता है, अब सारा जो कुछ करना होता है ना पोलन ट्यूब को करना होता है, ये तो आराम से मजे लेता है। मेल गैमेट यहाँ इनके तो मजे लेते हैं भैया वो, ठीक है, मेल गैमेट, ठीक है। जबकि ह्यूमन के जो मेल गैमेट होते हैं ना, ह्यूमन के, मैं चैप्टर नंबर थर्ड में आपको पढ़ाऊंगा, उनको देखना उनको कितना स्ट्रगल करना पड़ता है। कोई अम्ल उनको नष्ट कर देता है, अम्ल है ना, भक्षकाणु कोशिकाएं होती हैं बोन को मार के खा जाती हैं, मतलब बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है मेल गैमेट को, लेकिन यहाँ इनके आराम से मजे आ रहे हैं। तो पोलन ट्यूब, ट्यूब को क्या करना पड़ता है, इंटरेस्टिंग बात है, आप सी, आ, सीरियस लीजिए, सुनना मेरी बात को। पोलन ट्यूब को ये वर्तिका पार करनी पड़ती है, और मेजॉरिटी ऑफ प्लांट्स, मेजॉरिटी का मतलब होता है अधिकांश, मेजर माने, मेजर माने बड़ा, मतलब अधिकांश था, ठीक है। तो मेजॉरिटी ऑफ प्लांट्स जो वर्तिका होती है वो हमेशा ठोस होती है। ये आगे और भी मैं एक्सप्लेन करूंगा डिफरेंट प्लांटों में कैसी कैसी होती है, लेकिन आप समझिए कि अधिकांश प्लांटों में वर्तिका ठोस होती है, ठीक है। तो इस पोलन ट्यूब को, इस वर्तिका को पार करके इसके पास पहुंचना है भाई। अब भाई पार कैसे करें, ये तो कठोर संरचना है। तो एक एंजाइम का स्रावण करती है पोलन ट्यूब, ध्यान रखना इस बात को। ये पोलन ट्यूब एक इंपॉर्टेंट एंजाइम का स्रावण करती है जिसका नाम है पैक्टिनेज एंजाइम। कौन सा एंजाइम? पैक्टिनेज एंजाइम। तो इसको स्रावित कौन कर रहा है? पोलन ट्यूब। क्यों कर पा रही है? क्योंकि इसके पास किसकी वो है? पैक्टिन का आवरण है। तो पैक्टिन जो आवरण होता है वो पैक्टिनेज नाम का एंजाइम स्रावित करता है। अब ये पैक्टिनेज क्या करता है? इस ऊतकों को नष्ट कर देता है। ऊतकों को मतलब जो बंद वर्तिका थी ना, इसके ऊतकों को बीच में से नष्ट कर देता है और इस इसके लिए रास्ता बना देता है। अब जब इसके लिए रास्ता बन गया ना, तो ये यहाँ तक ऐसे पहुंचती है। अब आगे की प्रक्रिया क्या होती है वो मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा, देखते हैं अगले एपिसोड में, है ना। एपिसोड, एपिसोड तो इसके बहुत आएंगे ना, अभी मैं शायद हो सकता है चार पांच एपिसोड बाद, ठीक है, संभावना है, ठीक है भाई। बहुत इंटरेस्टिंग, आप यकीन नहीं करेंगे कितनी इंटरेस्टिंग प्रक्रियाएं होती हैं एंजियोस्पर्म प्लांटों के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, ठीक है। चलिए तो मेरी बात को सुनना, ये जो पैक्टिन आवरण होता है ये क्या काम करता है इसके लिए? ये पैक्टिनेज एंजाइम का स्रावण करता है जिससे एक रास्ता बन जाए और जो पराग सॉरी मेल गैमेट हैं वो यहाँ तक पहुंच जाएं और निषेचन करें। ऐसी घटना होती है। अभी आप इस पर माइंड मत करना कि ये क्या-क्या होता है, ये सारी चीज़ मैं आपको क्लियर करूंगा, ठीक है। अभी मेरा उद्देश्य केवल इस पैक्टिन वाली बात को समझाने का था, ठीक है, कि ये पैक्टिन है तो इसलिए पैक्टिनेज बनाएगा और वो क्या काम करेगा, ये बात हमने यहाँ थोड़ी सी की। आगे जब इस टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे तब इसको और पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये बात मेरी आप याद रखना भाई, vegetative cell and generative cell क्या क्या होता है ये आप पढ़ सकते हैं, इसमें कोई डाउट वाली आपको बात नहीं है या कोई ऐसा शब्द नहीं है जो आप पर नहीं आता हो, ठीक है। आगे चलते हैं, अब सुनिए मेरी बात। अब हमारे पास जो पॉइंट है ना, आपके नोट्सों में मैंने नोट वाले कुछ पॉइंट लगाए, उससे पहले मैं आपको एक बता देता हूं, एक छोटा सा टॉपिक, परागकण की अंकुरण या जीवन क्षमता, Viability and viability of pollen grain. अब ध्यान सुनना मेरी बात को, ये इतनी सिंपल डेफिनेशन है, ध्यान सुनना मेरी बात को। देखिए वो आपसे ये पूछना चाह रहा है कि भाई जो पोलन ग्रेन होते हैं उनकी अंकुरण क्षमता क्या होती है। मेरे शब्द सुनिए, क्षमता पता है किसको बोलते हैं, पावर किसको बोलते हैं? पावर उसको बोलते हैं जो उसकी एट लास्ट, एट लास्ट कंडीशन में हो, मतलब कि वास्तव में इसमें क्या क्षमताएं, एट लास्ट ये कहाँ तक जा सकता है ना, ऐसे उसको पावर बोल के चलते हैं और उस कैपेसिटी बोलते हैं। सुनना मेरी बात को, यहां हम पढ़ रहे हैं अंकुरण की क्षमता या जीवन की क्षमता। मेरी बात को सुनना, हम अपवाद तो बहुत हैं, हर घटना में बहुत सारे अपवाद हैं, लेकिन जनरली जो NCERT बुक ने हमारे लिए क्वेश्चन दिए हैं केवल हमें उन्हीं क्वेश्चनों से मतलब है, ठीक है। ऐसे बताने को तो मैं आपको कम से कम 50 एग्जाम्पल्स तो बता ही सकता हूं कि किस प्लांट की कितनी अंकुरण क्षमता होती है, ये पूरी लिस्ट भी है, लेकिन हमें उससे कोई मतलब नहीं है। क्यों मतलब नहीं है? क्योंकि हमारी NCERT बुक ने जो एग्जाम्पल्स हमें दिए हैं हम केवल उन्हीं का अध्ययन यहाँ पे करेंगे, ठीक है। चलिए सुनना मेरी बात को, परागकण की अंकुरण क्षमता क्या है भाई? अंकुरण क्षमता वो अवधि जिसमें, वो अवधि जिसमें परागकण, परागकणों में वर्तिकाग्र पर पहुंचने के पश्चात अंकुरित होने की क्षमता बनी रहती है। एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने लिख रहा हूं। अनाज जो होते हैं जिसको हम गेहूं धान कह सकते हैं, इसमें इसका टाइम जो है 30 मिनट का होता है, जबकि रोजेसी जिस अर्ज मैं यहां बोल दूंगा ना, नहीं लिख रहा हूं मैं, बोल दूंगा एग्जाम्पल्स। रोजेसी लेगुमिनोसी एंड सोलिनेसी में ये महीनों तक। सुनिए भाई, तो परागकण की अंकुरण क्षमता, ध्यान सुनना क्या होता है। अब मैं आपको बता दूं, जैसे ये कोई परागकण है, ठीक है, और ये आप जानते ही हैं, अब तो इसको बहुत भली भांति आप समझ चुके हैं, है ना, स्त्री केसर, कार्पल अंडप। तो ये जो परागकण होता है ना, मान लीजिए वर्तिकाग्र पर गिर गया, ठीक है भाई, कहां गिर गया? वर्तिकाग्र पर। अब सुनना मेरी बात को, हालांकि ये अंकुरित होने में समय नहीं लेता। अंकुरित का मतलब क्या होता है? जब ये परागनली बना दे हम उसी को अंकुरित बोलते हैं, ठीक है। अंकुरित होने में तो इसे समय नहीं लगता, अंकुरित तो ये दो चार मिनट में हो जाता है, लेकिन वो पता है क्या पूछ रहा है? वो आपसे कैपेसिटी पूछ रहा है, वो टाइम पीरियड नहीं पूछ रहा आपसे। वो आपसे ये नहीं पूछ रहा कि परागकण कितना समय लेता है अंकुरित होने में। इन दोनों शब्दों में अंतर है। एक तो वो हो गई कि परागकण कितना समय लेता है अंकुरित होने में। अब अंकुरित का मतलब आप समझ रहे हैं, अंकुरण वही है जो मैंने मेल गैमेटोफाइट में बताया था, मतलब इसमें जब परागनली बनती है उसे ही हम परागकण का अंकुरण बोल के चलते हैं, ठीक है। परागकण वर्तिकाग्र पर गिर गए तो हालांकि ये दो चार मिनट में अंकुरित हो जाते हैं, लेकिन वो आपसे क्या पूछ रहा है? वो आपसे क्षमता पूछ रहा है, क्षमता कि तुम तो परागकण की क्षमता बताओ कि कितनी उसमें कैपेसिटी है जब वो अंकुरित कर पाए। कहने का मतलब है कि आप परागकण को रख लें कुछ देर के लिए, है ना, और तब आप देखिए कि वो कितने समय बाद अंकुरित उसमें हो सकता है। जैसे एक महीने बाद आप किसी परागकण को डालें वर्तिकाग्र पर, समझो मेरी बात को, आपने एक परागकण लिया, किसी परागकोश से निकाल लिया और आपने उसको एक महीने बंद रखा, अपने पास रखा साधारण जनरली कंडीशन में, और तब आपने उसको वर्तिकाग्र पर डाला, अगर वो अंकुरित हो गया तो आप क्या बोलेंगे कि भाई ये इसकी क्षमता है अंकुरित होने की, मतलब ये महीने बाद भी अंकुरित हो सकता है। समझ रहे हैं मेरी बात को? यदि वो अंकुरित नहीं हुआ, आपने दस परागकण लिए एक प्लांट के, दो दिन बाद डाला, अंकुरित हो गया, फिर चार दिन बाद डाला, अंकुरित नहीं हुआ, समझो मेरी बात, तो उसका जीवन काल का आया, क्या आया, उसकी अंकुरण क्षमता क्या आई, दो दिन की, समझ रहे ना। तो वो टॉपिक है ये अंकुरण क्षमता। अंकुरण काल और अंकुरण क्षमता में अंतर है यहाँ पे, समझ पा रहे हैं आप मेरी बात को? हाँ, तो हम परागकण की अंकुरण क्षमता पढ़ रहे हैं, तो वो ये क्या कहता है कि कोई ऐसा समय जिसमें परागकण जब बढ़ते पर पहुंच जाए तो उसके बाद जो अंकुरित होने की उसमें क्षमता रहती है कि वो कितना समय ले लेगा अंकुरित होने में, मतलब कितने समय बाद तक भी वो अंकुरित हो सकता है, हम उसे उसकी क्षमता कहते हैं, बनी रहती है। मतलब समझ रहे हैं, जैसे बढ़तिकाग्र पर पहुंच गया और कोई मान लीजिए उसको कोई न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, है ना, न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, या कोई कोई ऐसा कारण है कि वो आ, किसी प्रकार से उसको बढ़तिकाग्र से क्रिया नहीं कर पा रहा है। देखो हर चीज़ का टाइम होता है ना निष्क्रिय होने का, ठीक है। देखो परागकण नष्ट नहीं होता स्पोरोपोलेनिन के लिए, वो एक अलग बात है, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पे अंकुरण क्षमता देख रहे हैं। सिंपल आप समझो कि ये परागकण है, ये बढ़तिकाग्र पर गिर गई, ठीक है, बढ़तिकाग्र पर गिर गए। अब हो सकता है अगर इनको कंडीशन नॉर्मल मिल गई तो तो ये दो चार मिनट में अंकुरित हो जाएगा, लेकिन यदि इसको उचित वातावरण नहीं मिला तो ये कब तक इस पर सरवाइव कर सकता है, वो इसकी कैपेसिटी है। तो एट लास्ट यदि ये गेहूं का परागकण होता और इसको उचित वातावरण 30 मिनट तक नहीं मिले, मेरी बात को समझना, 30 मिनट तक इसको अनुकूल दशा नहीं मिले तो ये अंकुरित नहीं हो पाएगा, ये नष्ट हो जाएगा परागकण। वैसे नष्ट नहीं होगा कि ये खत्म हो गया, डिस्ट्रॉय नहीं होता, अपघटन नहीं होता, लेकिन अंकुरण क्षमता नष्ट हो जाएगी, ये निषेचन नहीं कर पाएगा। समझ पा रहे हैं आप मेरी बात को? तो ये 30 मिनट अनाज की क्षमता मानी गई है। और यदि ये मान लीजिए जैसे रोजेसी में आपके स्ट्रॉबेरी है, गुलाब है, लेगुमिनेसी में आपके चना वगैरह मटर वगैरह ये आती हैं, सोलिनेसी में आपके आलू बैंगन वगैरह आते हैं ना ऐसे, तो इन इन प्लांटों के जो परागकण है वो एक महीने बाद तक भी अंकुरित हो सकते हैं, इनकी कई महीनों तक की है। समझ पा रहे हैं आप मेरी बात को? एक दो महीने बाद भी ये क्या है, अंकुरित हो सकते हैं। बढ़तिकाग्र पर गिर गए, मान लीजिए कोई ऐसी कंडीशन आ गई कि इनको कोई क्रिया नहीं मिल रही, तो एक महीना तक भी ये वेट कर सकते हैं। जब इनको इतने में मिल जाएगी तो ये अंकुरण शो कर देंगे, ये इनकी क्षमता है। अंकुरण करने में समय नहीं लगता, अंक यदि इनको उचित वातावरण मिल गया ना तो ये दो चार मिनट में अंकुरित कर देते हैं, अंकुरित हो जाते हैं। लेकिन हम तो ये देखना चाह रहे हैं कि आखिर इनकी क्षमता कब तक है, ये कब तक वेट कर सकते हैं, आप यूं मान के चलिए कब तक आप वेट कर सकते हैं ना, वो चीज़ है। तो ये सिंपल से एक टॉपिक था, आपको NCERT के अकॉर्डिंग केवल इतना पढ़ना है। दो एग्जाम्पल है आपके नीट में भी यही पूछे जाते हैं, नीट में बिल्कुल श्योर यही आपसे अंकुरण क्षमता वाला यदि कोई क्वेश्चन बनता है तो आपसे यही पूछा जाता है, क्योंकि नीट के लिए जो अच्छी प्रीफर जो बुक्स हैं, आ, जैसे मैं आपको बता दूं, आ, एक तो एलिमेंट्री, और एक प्रदीप बायोलॉजी है ना, मैं इनसे ही पढ़ता हूँ, एलिमेंट्री और प्रदीप बायोलॉजी, ये सबसे बेस्ट बुक है फॉर नीट एग्जाम, ठीक है। आप अच्छी तैयारी इनसे कर सकते हैं, ठीक है। तो उनमें भी केवल इन्हीं का जिक्र आता है, समझ पा रहे हैं आप मेरी बात को। तो हमें केवल यही पढ़ने अपनी नीट लेवल से और बोर्ड एग्जाम के लेवल से, यही एग्जाम्पल्स केवल, ठीक है भाई। चलिए, तो ये आपको बात याद रह जाएगी, ज़्यादा कोई ऐसी बात नहीं है, आप थोड़ा इसको याद कर लेना, ठीक है। अंकुरण क्षमता, अंकुरण काल, ये दोनों डिफरेंट है। अंकुरण काल तो वो है कि जितना समय ले रहा है। देखो दो कंडीशन है भाई, दो कंडीशन है। एक तो यूं मानो कि परागकण अंकुरित होने के लिए कितने समय तक वेट कर सकता है, वो तो उसकी क्षमता हो गई, और यदि उसको उचित वातावरण मिल जाएगा तो कितनी देर में अंकुरित हो जाएगा, तो वो अंकुरण काल हो जाएगा ना। तो दोनों बहुत आर बिग डिफरेंस। चलिए ये बात हो गई। अब हम एक नोट वाले पॉइंट पे आ जाते हैं, फटाफट इसको समझ लीजिए, ज़्यादा टाइम मत लगाना। अब टाइम तो मैं ही लगाऊंगा, आप क्यों लगाएंगे भाई, कोई बात नहीं। एक एक पॉइंट को क्लियर समझते हैं, ध्यान सुनिए। नोट वाले पॉइंट में सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो परागकण है, ठीक है, अब इसमें हालांकि कुछ पॉइंट इंपॉर्टेंट भी हैं आपके लिए और कुछ पॉइंट नहीं है, है ना। एक मैं सबसे पहले आपको पॉइंट बताता हूं, एक पार्थेनियम, जिसको आप गाजर घास बोल के चलते हैं, कांग्रेस घास या गाजर घास। तो पार्थेनियम जो है ना, इसके जो परागकण होते हैं, पार्थेनियम में गाजर घास के जो पोलन ग्रेन होते हैं ना, वो मानव में एलर्जी उत्पन्न करते हैं, जिसको आप पराग एलर्जी के नाम से जानते हैं। दिख रहा है आपको यहां तक? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हाँ दिख रहा है। सुनना मेरी बात को। एक एग्जाम्पल तो ये है, मतलब क्या कि भाई जो पार्थेनियम है या गाजर घास है, इसको कांग्रेस घास या गाजर घास बोलते हैं, इसके जो परागकण होते हैं वो मानव में एलर्जी उत्पन्न करते हैं। और अगर परागकणों के द्वारा आपको एलर्जी हो रही है तो श्योर आप उसको पराग एलर्जी के नाम से जानेंगे, है ना। इसके अलावा कुछ एग्जाम्पल्स जो मैं से आपको बता देता हूं। ज्वार है, चीनी पोडियम है, एमेरेंथस है, ये आपको ज़्यादा याद नहीं रखने, मैं आपको ऐसे ही बता रहा हूँ। इन प्लांटों के परागकण भी मानव में एलर्जी उत्पन्न करते हैं, ठीक है। तो मोस्टली आपको पार्थेनियम और ज्वार, तो मोस्टली तो पार्थेनियम जो आपकी NCERT का पॉइंट है, ठीक है। पार्थेनियम एक गाजर घास को बोलते हैं। अच्छा, इस पार्थेनियम का क्या इतिहास है कि जो पार्थेनियम होती है ना, ये ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका का प्लांट होता है, है ना। तो वहां से क्या था, जब हम एक गेहूं की किस्म लेके आए थे, गेहूं की किस्म, है ना, अच्छी अच्छी ब्रीड गेहूं की, कि भाई उनसे पैदावार ज़्यादा होगी ना, तो गेहूं को आयात जब किया था भारत देश में, आयात किया था गेहूं, मतलब गेहूं का बीज लेके आए थे, तो गेहूं के बीज के साथ इसके बीज आ गए थे पार्थेनियम के। ये गेहूं के साथ उगती है, घास जैसी होती है, आप देख लेना, पार्थेनियम सर्च करना गूगल पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आयातित फसल है पार्थेनियम, जो गेहूं के साथ लाई गई थी, और ये इसके परागकण मानवों में क्या उत्पन्न करते हैं भाई, एलर्जी। तो इस पराग एलर्जी से पता है क्या है, इस पराग एलर्जी से हमें एक तो मोस्टली जो है ना वो श्वसनी वेदना, क्या श्वसनी वेदना, श्वसनी वेदना में जैसे आपके साइनोटिस, साइनोटिस हुआ, अस्थमा हुआ, ठीक है, ऐसे रोग ये हमारे अंदर फैला देते हैं। कौन? एलर्जी के कारण, मतलब पराग एलर्जी, जो किसके कारण होती है, पार्थेनियम या गाजर घास के द्वारा। एक पॉइंट है और आप इसको इंपॉर्टेंट कर लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये एग्जाम में पूछा जाता है, श्योर पूछा जाता है और पूछा जा चुका है, आपको मैं दिखाऊंगा तब आपको पता चल, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको क्लियर समझ में आ गया। ये नोट वाले पॉइंट है, मैं आपको एक एक पॉइंट को क्लियर कर रहा हूं, सुनते जाइए मेरी बात। आपको यहाँ पे क्या याद करना है, क्वेश्चन कैसे आया था कि पार्थेनियम में गाजर घास के परागकण मनुष्य में कौन सा रोग उत्पन्न करते हैं, तो आपके दो आंसर हैं। मनुष्य में एक तो वो एलर्जी उत्पन्न करते हैं, एलर्जी, सॉरी ये मैंने यहाँ पे थोड़ा बाई मिस्टेक हो गया, कोई बात नहीं। हाँ, एक तो एलर्जी उत्पन्न करते हैं और एक श्वसनी वेदना, ये प्लस में लिख दिया मैंने, ठीक है, ये मैं पराग एलर्जी कारण, हाँ कोई हालांकि नहीं, ये भी सही बात है दोनों, मतलब आपको फिलहाल तो ऐसे याद करना है कि पार्थेनियम के जो परागकण होते हैं वो मानव में एक तो एलर्जी उत्पन्न करते हैं, और ये जो एलर्जी होती है ना, उस एलर्जी के कारण ही, उस एलर्जी के, हाँ बिल्कुल सही था मैं, उस एलर्जी के कारण ही मानव में श्वसनी रोग हो जाते हैं। श्वसनी रोग कैसे? या तो साइनुटिस और अस्थमा। साइनुटिस तो वो है जिसमें हमारी नाक की जो परत होती है उसमें सूजन आ जाती है और जुकाम बना रहता है। अस्थमा एक खतरनाक बीमारी है जिसमें खांसी, कफ, है ना, चेस्ट पेन वगैरह ये ऐसा होता रहता है ना, श्वास लेने में भी दिक्कत आती है। अस्थमा वही है जो जिसको दमा बोलते हैं, दमा, है ना। तो आपका क्वेश्चन क्या है कि पार्थेनियम के जो परागकण है वो मानव में कौन से रोग उत्पन्न करते हैं, ये क्वेश्चन आता है। तो आपका आंसर है एलर्जी और श्वसनी वेदना, ये आपका आंसर है। तो ये बात आप याद रख लेंगे। ये इसकी हिस्ट्री थी, कोई ज़्यादा खास बात नहीं जो आपसे ऐसे पूछी जाएगी, केवल याद रखना भारत में गेहूं के साथ ये आयातित फसल है, मतलब गेहूं की किस्म को जब लाया जा रहा था तो उसके साथ ये उसके कुछ बीज आ गए थे, लेकिन आज ये भारत में फैल चुकी है और इसके परागकण जो है वो एलर्जी उत्पन्न करते हैं। ये पता है चीनी पोडियम क्या है? ये चीनी पोडियम बथुआ को बोलते हैं, बथुआ, ठीक है। तो ज्वार वगैरह इनके भी परागकण होते हैं ना, वो भी एलर्जी करते हैं। आपने देखा होगा ज्वार में जब आप भुटिया जिसको बोलते हैं, ज्वार का जब फल आता है ना, जिसमें ज्वार लगती है, तो उसको आप ऐसे रगड़ के देखना, जब उसमें फूल से आ रहे हों, बीज नहीं आता है, उससे पहले आप उसको ऐसे रगड़ना, आपकी खुजली चलने लग जाती है, रेडनेस हो जाती है। क्या है वो? एलर्जी है। किसके कारण? परागकण के कारण, ठीक है। तो एक पॉइंट तो ये था भाई इंपॉर्टेंट। अच्छा, दूसरा पॉइंट क्या था, मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूं आपको पहले। जो परागकण होते हैं, परागकण, इनको आप द्रव nitrogen minus one ninety six degree Celsius पर संरक्षित कर सकते हैं। संरक्षित बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट लगा लेना इसको, संरक्षित कर सकते हैं, जिसको आप कहते हैं भैया क्रायो प्रिजर्वेशन। मैंने नोट्सों में लिखा हुआ है शीत संरक्षण, इसका हिंदी नाम, तो यहां और लिख देता हूं ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं हो, शीत संरक्षण, ठीक है। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसको इन दोनों को लगाइए। एक पॉइंट और है, तीन पॉइंट बताऊंगा, तीन आपको क्वेश्चन के रूप में पढ़ना है। सौ परसेंट पूछे जा चुके भैया, संभावना व्यक्त नहीं करता मैं, मैं संभावनाओं में नहीं जीता, आप समझ पा रहे हैं? हाँ, मैं डेफिनेट बता रहा हूं। ये दो क्वेश्चन तो बन चुके हैं, ठीक है। सुनना मेरी बात को। पहला क्वेश्चन कि पार्थेनियम या गाजर घास के जो परागकण है मानव में कौन सा रोग उत्पन्न करते हैं, तो आपका आंसर एलर्जी और श्वसनी वेदना। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात मेरी सुनिए कि भाई आपको संरक्षित करना तो बहुत जरूरी होता है लैब में कृत्रिम तरीका से। मैं आपको बता दूं, जो पोलन ग्रेन होते हैं, परागकण, अच्छा परागकणों को संरक्षित करना क्यों जरूरी है, मैं आपको देखो सिंपल बता दूं।
कि उच्च क्वालिटी के पौधे के जो परागकण होते हैं, अरे निम्न क्वालिटी का तो करना ही क्या है, है ना, हाई क्वालिटी के जो परागकण होते हैं ना, परागकण, एक बात बताओ, किसी भी संतान में जो विशिष्ट लक्षण होते हैं वो युग्मक से ही तो जाएंगे भाई, क्योंकि युग्मक में लक्षण होते हैं, ठीक है। तो परागकण क्या है, युग्मक है, इसमें विशिष्ट लक्षण होते हैं। मान लीजिए कोई हाइब्रिड का ये परागकण है, है ना, तो हम उसको संरक्षित कर लेते हैं। संरक्षित क्यों कर लेते हैं भाई? काम पड़ने पर हम किसी दूसरे प्लांट की बढ़तिकाग्र पर इसको डाल देते हैं, जिससे ऐसे बीज बनते हैं जिनसे अच्छी क्वालिटी के पौधे उत्पन्न होते हैं, ठीक है। ये एक बहुत बड़ी विधि है। हाँ, जैसे मेंडल ने भी ऐसी ही विधि का यूज किया था, जिसको आप संकरण विधि बोलते हैं, है ना। आगे बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ेंगे, शायद पांचवा चैप्टर है मेंडल वाला, वो भी हम यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है। सुनना मेरी बात को, परागकणों को हम कृत्रिम तरीका से, अरे मैं आपको एक बात बता दूं कि गांव, गांव शहरों में, मुझे ज़्यादातर गांव की बात याद आती है, है ना, कोई बात नहीं। हाँ, मतलब गांव शहरों में क्या होता है, जो अपने गाय भैंस में सीमन नहीं रखवाया जाता है क्या, सीमन, स्पर्म भाई, सीमन बीज जिसको बोलते हैं। सीमन क्या है, सीमन जानवरों से प्राप्त किया जाता है और उसे स्टोर किया जाता है ना, तो सीमन को जहां स्टोर करते हैं उसे तो हम स्पर्म बैंक बोलते हैं। ये भी आपके पॉइंट है, लिखा हुआ है, आप समझ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो सीमन को स्टोर करने के लिए, शुक्राणु को स्टोर करने के लिए तो शुक्राणु बैंक काम में ली जाती है, जबकि परागकणों को जहां स्टोर किया जाता है हम उसे पराग बैंक के नाम से जानते हैं। दो शब्द और हैं, ये सिंपल है, क्वेश्चन नहीं पूछा जाता भाई आपसे कि पराग बैंक क्या है और वो क्या है, समझने के लिए। तो जहां परागकणों को संरक्षित किया जाए वो तो पराग बैंक, और जहां शुक्राणु को किया जाए वो शुक्राणु बैंक, सिंपल सी बात है, है ना। पराग बैंक जो होती है इसका यूज क्या है, फसल प्रजनन में। सारे पॉइंट बताऊंगा मैं आपको, फसल प्रजनन में। और जो शुक्राणु बैंक होती है, स्पर्म बैंक होती है, उसका काम क्या है भैया, जंतु प्रजनन। क्या लिख रहा हूं मैं, जंतु प्रजनन। यहां तक दिख रहा है क्या? वैसे तो पूरा बोर्ड ही ले रखा है मैंने, दिख रहा है यार, हाँ कोई बात नहीं, ठीक है। तो जंतु प्रजनन समझ में आ गई बात। अब सुनना मेरे पॉइंट को, क्वेश्चन पे आता हूं मैं, क्वेश्चन सुनना। पहला क्वेश्चन ये सभी का कंप्लीट है, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा क्वेश्चन ये वाला आता है कि क्रायो प्रिजर्वेशन क्या है। क्वेश्चन डायरेक्ट ऐसे बनेगा, क्रायो प्रिजर्वेशन क्या है या हिंदी में शीत संरक्षण क्या है। तो सुनिए मेरी बात, क्या है कि परागकणों को द्रव नाइट्रोजन में, ये केमिकल यूज कर रहे हैं हम, द्रव नाइट्रोजन, लिक्विड नाइट्रोजन, द्रव नाइट्रोजन में minus one ninety six degree Celsius पे। यदि किसी बच्चे ने देखा हो आ, मतलब जब गाय भैंस के सीमन डलवाते हैं तो जो उसमें खोलते हैं ना ढक्कन सा, तो उसमें से गैस सी निकलती रहती है, देखा है किसी ने? तो वही द्रव लिक्विड नाइट्रोजन उसमें भी होती है भाई, ठीक है। लिक्विड नाइट्रोजन में इसको करते हैं तो अत्यधिक निम्न टेम्परेचर होता है, है ना। तो द्रव नाइट्रोजन टेम्परेचर कितना रखता होता है, रखना होता है one ninety, sorry negative one ninety six degree Celsius यार, ठीक है, एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस पर संरक्षित करना ही क्या कहलाता है, क्रायो प्रिजर्वेशन। तो ये आपको शब्द याद होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट बताया है, ये इंपॉर्टेंट बताया है, बाकी ये कोई खास बात नहीं है, ठीक है। और एक पॉइंट था जैसे मायोसोटिस एल्पिस्टिस है उसके परागकण छोटे हैं, मिराबिलिस जलापा उसके परागकण बड़े हैं। कोई ऐसे क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा भाई उनमें से बिल्कुल, ठीक है। वो एक एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए पॉइंट था तो मैंने लिख दिया, है ना। परागकणों का साइज वगैरह था। और परागकण का अध्ययन करा करना पेलियोनोलॉजी या परागाणु विज्ञान कहलाती है, है ना। परागाणु विज्ञान पेलियोनोलॉजी बोलते हैं उसको ना। परागकण का अध्ययन करना वो भी कोई ऐसी बात नहीं है। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पर आ जाते हैं और उस पॉइंट का नाम है पराग उत्पाद या POLLEN PRODUCT. कि मतलब ये जो परागकण होते हैं ये हमारे लिए और क्या काम आते हैं परागकण, कि हम इनका क्या दैनिक जीवन में उपयोग में लेते हैं। तो POLLEN PRODUCT है, ध्यान सुनना, सिंपल सी मैं आपको बात बता रहा हूं कि पराग जो होता है, परागकण जो होते हैं उनसे बहुत सारे यूजफुल जो है पदार्थ बनाए जाते हैं। अभी बताऊंगा मैं कि पर देखिए आपके नोट्सों में लिखा हुआ है कि जो पश्चिम देश होते हैं, ईरान, इराक, इजराइल, ऑस्ट्रेलिया वगैरह, ये सारे पश्चिम देश हैं, ठीक है, उत्तरी अमेरिका वगैरह, ये ना ऐसे हैं। तो पश्चिम देश जो होते हैं वहां पर परागकणों से, अब परागकण ऐसे इकट्ठे थोड़ी करते हैं वो, मैं बताऊं कैसे। जो हनी भी होती है ना, मधुमक्खी, वो पोलन लेके आती है। आपने देखा होगा जब वो किसी प्लांट फ्लावर पर बैठती है तो पोलन उसके पैर वगैरह से चिपक जाता है और वो क्या है, उस पोलन को अपने छत्ते में डालती है, तो वो परागकण ही है, परागकण के ही अवशेष हैं वो। तो उस पोलन से हम क्या बनाते हैं, उस पोलन से हम एक तो भैया कॉस्मेटिक सामान बनाते हैं, कॉस्मेटिक। और पश्चिमी देशों में पता है इसका क्या उपयोग है, एक तो इसको हम सिरप में और टैबलेट के रूप में यूज ले रहे हैं। कहाँ पे? पश्चिम देशों में। हमारे यहाँ इतना यूज नहीं है। और ये किसके लिए ले रहे हैं? एक तो एथलीट, एथलीट जो होते हैं, एथलीट और जो धावक घोड़ा होते हैं जिनकी रेस होती है, या पोलो जिन घोड़ों पे खेला जाता है वो वाले घोड़े, ठीक है। ध्यान सुनना मेरी बात को, पश्चिमी देशों में पोलन की, परागकण के सिरप और टैबलेट अवेलेबल हैं, जिन्हें एथलीट और धावक घोड़ा को दिया जाता है। क्यों? ताकि उनकी कार्य दक्षता में सुधार आए, और इससे कॉस्मेटिक सामान वगैरह भी बनाए जाते हैं, ठीक है। तो आप मोस्टली ये पॉइंट आप याद रख लीजिए कि पराग उत्पाद का महत्व क्या है। पराग भाई उत्पाद क्या है? उत्पाद ये है जिसे आप परागकण से बना रहे हैं, और उत्पाद क्या बन रहा है? टैबलेट और सिरप, है ना, जिसको किस लिए दे रहे हैं, किनको दे रहे हैं? एथलीट्स को और धावक घोड़ा। एथलीट्स भाई दौड़ने वाले व्यक्ति को बोलते हैं, है ना। तो धावक घोड़ा इनकी कार्य दक्षता में सुधार करने के लिए देते हैं। क्यों देते हैं भाई? सुनिए, 26, 48 और लगभग 15, 100% नहीं है मुझे पता है, ठीक है, हाँ कोई बात नहीं, इतना लगभग होता है ना। सुनना मेरी बात को, मतलब क्या है कि 48% तो कार्बोहाइड्रेट लगभग, 26% इसमें प्रोटीन होता है और 15% इसमें फैट होता है। तो 48% जो कार्बोहाइड्रेट है ना, तो कार्बोहाइड्रेट तो आप जानते हैं, कार्बोहाइड्रेट तो ऊर्जा का भरपूर स्रोत है, और भैया दौड़ने के लिए ऊर्जा चाहिए, क्या चाहिए? ऊर्जा। तो इसमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा मात्रा में होता है, किसमें? परागकण में, इसलिए इसके प्रोडक्ट बनाए जाते हैं। तो POLLEN PRODUCT भी देख लेना, आपको POLLEN PRODUCT में केवल यही पॉइंट याद करना है कि पश्चिम देशों में इसके जो पराग उत्पाद हैं वो टैबलेट व टैबलेट व सिरप के रूप में उपयोग, ठीक है, और जिनका कहाँ उपयोग किया जाता है? एथलीट और धावक घोड़ा की कार्य दक्षता में सुधार करने के लिए किया जाता है। तो यहां तक पॉइंट आपके क्लियर हो गए, ठीक है। ये POLLEN PRODUCT था। अब आपका जाना पहचाना बहुत ही चहेता, जिसकी बहुत सारे बच्चों को बहुत डिमांड थी कि sir what is pollen kit, तो आइए चर्चा करते हैं पोलन किट के बारे में। क्या है भाई पोलन किट, ध्यान सुनना मेरी बात को। ये जो पोलन किट है ना, ये पोलन किट क्या चीज है वो समझ लीजिए अब आप। सुनिए कि जो भी कीट परागित पुष्प होते हैं उनके परागकणों पर एक तेलीय परत होती है। उनके परागकणों पर एक तेलीय परत होती है, उस तेलीय परत का नाम ही पोलन किट होता है। क्या होता है भाई? Pollen kit. अब सुन लीजिए, जैसे मैं आपको बता दूं, सरसों का फ्लावर ले लीजिए, इसमें कीट परागण होता है, है ना, मधुमक्खी के द्वारा मोस्टली। तो जितने भी ऐसे प्लांट जिनमें कीटों के द्वारा परागण होता है, ठीक है, तो कीट परागित जो पुष्प है ना, उनके परागकणों पर एक तेलीय परत होती है। जैसे मान लीजिए ये कोई परागकण है, ठीक है, तो इस पर एक पीले कलर की ऑयली लेयर होती है, तेलीय परत। इस परत का नाम ही पोलन किट होता है। ये पोलन किट पता है किसके ऊपर है? ये परागकण के ऊपर है। समझ में आ रही है आपको मेरी बात? परागकण के ऊपर एक तेलीय परत होती है जिसको आप क्या कहते हैं? Pollen kit. अब इसका क्या रोल है इसमें, अब मैं आपको बता दूं, ये जो पोलन किट होती है वो लिपिड और कैरोटीनॉइड्स की बनी होती है। लिप बसा, लिपिड को बसा बोलते हैं, लिपिड और कैरोटीनॉइड्स। कैरोटीनॉइड एक प्रकार का वर्णक है जो प्लांटों के द्वारा बनाया जाता है ना, वर्णक है एक प्रकार का रंग देने वाला पदार्थ है ना। तो लिपिड और कैरोटीनॉइड्स की ये बनी होती है पोलन किट। इसका काम क्या है, देखिए काम सुन लेना। पहला काम पराबैंगनी किरणों से सुरक्षा, प्रोटेक्शन करती है पराबैंगनी किरणों से, ठीक है। सेकंड काम कीटों को आकर्षित करती है, कीटों को आकर्षित, और चिपचिपापन व गंध। ध्यान सुनना मेरी बात को, नहीं ये आपको याद, केवल याद रखना। अब कुछ बच्चे ये मत बोलना सर आपने ये नोट्स में तो लिखा ही नहीं, भाई आपके है नहीं वैसे, लेकिन मैं आपको यहाँ समझा रहा हूँ तो आप इनको एक्स्ट्रा भी लिख सकते हैं कहीं भी, ठीक है, फॉर नॉलेज, ठीक है भाई। लेकिन आपसे इतना नहीं पूछा जाएगा बोर्ड एग्जाम में, लेकिन मैंने आपको यहाँ बता रहा हूँ तो आप इसको फॉर नॉलेज अपने तरफ से लिख लिया करो यार, है ना। चलिए सुनो मेरी बात को। अब पोलन किट की छोटी सी मैं बात कर लेता हूँ, इतना सा ये पोलन किट के बारे में ध्यान सुनना। जिन प्लांटों में कीटों के द्वारा परागण होता है उनके परागकणों पर एक तेलीय परत होती है और उस तेलीय परत को ही आप क्या कहते हैं? Pollen kit. अब ये पोलन किट बनी किसकी होती है? लिपिड की और कैरोटीनॉइड्स की। इसके काम क्या है, काम सुनिए। एक तो ये पराबैंगनी किरणों से सुरक्षा करती है, कौन की? परागकण की। दूसरी बात, इसमें क्या होती है, गंध होती है, गंध, और इसका रंग होता है पीला। भाई परागकण को जो रंग प्रदान करती है ना, वो कौन करती है, कौन करती है, कैरो सॉरी क्या बोलते हैं, पोलन किट। क्यों रंग प्रदान कर रही है, क्योंकि ये कैरोटिनॉइड्स की बनी हुई है, और कैरोटिनॉइड्स क्या है, एक प्रकार का रंग है। तो परागकणों को देखकर या मतलब फूलों को देखकर जो कीट है वो आकर्षित होते हैं, है ना। तो ये भी कीटों को आकर्षित करने में मदद करती है, क्योंकि इसके पे के पास गंध होती है, इसके पास रंग होता है, तो उसको सूंघ कर ये कीट उसकी तरफ आकर्षित होते हैं, ठीक है। इसका चिपचिपापन पद, आ, प्रकृति होती है, चिपचिपेपन के कारण ये कीटों से चिपक जाती हैं। भाई परागण तो तभी होगा ना कीटों के द्वारा, कीट आया, यदि इसमें चिपचिपापन नहीं होगा तो वो कीटों से चिपकेगा नहीं, जिससे परपरागण नहीं होगा। ये अगले क्लास में देखेंगे हम, ना। तो ऐसे तीन इसके कार्य, समझ पा रहे हैं। तो ये कुछ पॉइंट थे भाई आपके नोट वाले, ठीक है, जो आपके लिखे हुए थे। आप इनको स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, इन कार्यों को एक्स्ट्रा लिखने के लिए कर लो, ठीक है भाई। चलिए कर लिया सभी ने। हाँ, जो आपको एक्स्ट्रा पॉइंट यहाँ पे मिले ना, तो आप उसको अपनी तरफ से कहीं ना कहीं ऐड कर लिया करें यदि आपको अच्छा लगता है तो, ठीक है। अब सुनिए मेरी बात, कई बार तो क्या है, मैं जो, हाँ कोई बात नहीं। अच्छा, तो ये भाई आपका पूरा नरयुग्मक वाला जो पार्ट है वो कंप्लीट है, पूरा नरयुग्मक वाला पार्ट, ठीक है। आ, मतलब हमने पुंकेसर से स्टार्ट किया था, तो आप देख सकते हैं किस प्रकार हम अपने पूरे मेल गैमेटोफाइट तक पहुंच गए। मतलब परागकण के बारे में जो हमारा लास्ट टारगेट था, हमने उसका कंप्लीट यहां पर अध्ययन कर लिया, ठीक है भाई। समझ पा रहे हैं आप मेरी बात को? अब मैं सोच रहा हूं यार कल इसको रिवाइज करा दूं क्या, आप मुझे कमेंट में बता देना, मैं एक रिवाइज की वीडियो बना दूंगा, और यदि ज़्यादा आवश्यकता नहीं है तो मैं आगे स्त्री केसर पढ़ा दूंगा। समझ पा रहे हैं आप? यदि वैसे ये नॉर्मल पॉइंट है, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। ज़्यादा ही आपको यदि दिक्कत है, मैं सोच रहा हूं कि एक पूरे चैप्टर का बाद में ही रिवीजन करा दिया जाए, है ना। जैसा भी आप मुझे कमेंट करके बता देना कि कल रिवाइज वीडियो बनाऊं या आगे की बना दूं, ठीक है, समझ रहे हैं। तो आज का जो ये टॉपिक था, सुनना मेरी बात को, हालांकि आपको सारे टॉपिक समझ में आ रहे हैं जो बड़े-बड़े टॉपिक हैं, ये कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो आपको याद करने हैं। आप याद करने का मतलब समझ रहे हैं कि समझाने वाला जो मैटर था वो तो मैंने आपको बता दिया, अभी आपको केवल अपनी मेमोरी में फिक्स करने हैं बस, ठीक है। तो ये आपका मेल गैमेट, मेल पार्ट जो है वो पूरा कंप्लीट है। कल मैं इसको पाँच दस मिनट पहले और थोड़ा समझा दूंगा और फिर अपने स्त्री केसर के बारे में बात करेंगे, ठीक है भाई। यदि आपका कोई टॉपिक है तो मैं समझा सकता हूँ, नो प्रॉब्लम। तो बाकी मिलते हैं कल।